नमस्कार दोस्तों आप सभी लोग का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो मैं फिर आज देरों एक और वीडियो के साथ तो आज के अपनी इस वीडियो बे हम देखेंगे जो प्रमोशनल एक्जाम था कम्प्यूटर अप्रेटर ग्रेड ए का उसका एक्जाम जो है कल दो तारिक में लखनों में जीत किया गया था तो उसका एक्जाम के उपर हम किस तरह के कोश्चन आई थे किस सेक्शन से कितने को किस तरह के कोश्चन से तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसा एक्जाम जो है वो आपका होने वाला है तो इसमें जो टोटल एक सो साथ कोश्चन से वो एक सो साथ ते इसमें से 80 कोश्चन जो थे वो कंप्यूटर के आने थे 40 reasoning के चालिस GS के और एक question के लिए जो था 1.25 marks थे उसमें तो मगर जो questions आए हैं उससे जैसा लग रहा है पूरे counting तो नहीं की मगर जो लग रहा है कि 90 के लगबग जो question थे वो computer से थे और 35 जो question थे वो reasoning और GKGS से थे तो इसमें जो paper का एक हम level कह सकते हैं तो वो ना जाद है hard था ना जाद है simple था एक moderate paper हम कह सकते हैं जिसमें अगर computers के बात करें तो बहुत simple question भी थे जैसे www के full form GUI की full form URL की full form तो इस तरह के जो थे वो simple questions भी थे अगर इसमें computer में section की बात करें कि के section questions से कितने questions थे तो सबसे ज़्यादा जो boolean algebra है जिसमें expressions होती है हमारी sum of product product of sum तो उससे लगबग 8 से 10 questions से के वल boolean algebra से question expression solve करने वाले उन्हें minimize करने वाले तो लगबग 8 से 10 questions से boolean algebra से उसके बाद networking से question थे 4 से 5 4 से 5 इससे question थे जो direction के question आते हैं हमारे कि इस दिसा में गया फिर इधर मुड़ा फिर इधर मुड़ा तो उससे लगबग 5 से 6 question थे shadow वाले 2 question थे कि इसकी shadow इधर बन रही है relation संबन जो होते हैं उनसे 4 question थे और DBMS से 4 से 5 question थे जो UP की GK है UP कि किस राज्य में कौन सा आयोजन हुआ किस संबेलन का आयोजन क्या गया उससे लगबग 4 से 5 question थे science से इस बार एक भी question नहीं आया था ना physics chemistry और biology से एक भी question इसमें नहीं था एक question ओलंपिक से था और समान से related जो प्रुसकार मिलते हैं उससे एक question था दो questions शायद history के थे बाकी जब answer की आईगी तो उससे पूरा clear हो जाएगा बाकी जो उमीद थी कि MS Word, MS Excel और PowerPoint से भी question आए तो MS Word, MS Excel से एक भी question नहीं था PowerPoint से के बल एक question था तो इस तरह से questions जो थे वो आए हैं बाकी इसमें अगर GS में आपको बता दूँ कि किस तरह के question थे तो कुछ question जो याद हैं वो इस तरह से थे कि सरवपर्थम मानम ने किस धातू का परियोग किया था तो ये वाला question था तामी का परियोग किया था थे पहले ऐसा योग आंदोलन कब वापस लिया गया था इस तरह की question थे क्रांती की माता किसे कहा जाता है वो मैडम बीका जी कामा तो ये वाला question था G20 की आधिकारिक भाशा कौन सी थी English, French, Spanish इन में से कोई एक या फिर तीनो तो ये तीनो ही G20 की आधिकारिक भाशा थी और सबसे ज्यादा इंटरनेट के यूजर वाला राज्य कौन सा है तो वो महराश्ट था सबसे ज्यादा काजू उत्पादन वाला राज्य कौन सा था वो केरल है वारा नसी में क्रिकेट स्टेडियम कौन बना रहा है ये क्रिकेट स्टेडियम किसके द्वारा बनवाया जा रहा है UP सरकार, Kain सरकार, BCCI या फिर ये और भी दोनों तो ये आप पर नेट पर साच कर सकते है इसका सही आंसर क्या है उसके बाद ओलम्पिक से था कि 28 का ओलम्पिक का आईरन कहा होगा तो ये वाला भी कोश्चन था उसका अंसर लॉस एंजलेस है तो इस तरह के कोश्चन थे इस तरह से जो था कोश्चन का बाइफरकेशन था कि कंप्यूटर्स के कोश्चन थोड़े जादा थे in comparison to reasoning और बाकि इस लेवल का एक्जाम था और जो पूरी पिक्चर जो किलियर हो पाएगी कि किसके कितने मार्क्स हैं क्या मैरिट बनेगी और किसका प्रोमोशन होगा किसका नहीं होगा वो बाकि जब या एक या दो दिन में आंसर किया जाएगी तो महाँ से पता चलेगा आए कुछ computers के question देखते हैं computers के कुछ किस तरह के question आई से तो वो मैं आपको दिखा दू computer के कुछ जो boolean algebra में से थे वो इस तरह के question थे the cumulative law of addition and multiplication indicates that ये उसके option से और इस तरह से question थे और देखते हैं कौन से question थे कुछ इस तरह के question थे in boolean algebra the word literal means क्या है इसका answer d है variable और its compliment ये question थे इसके अलावा reasoning में कुछ इस तरह के question भी थे lip, cup, lip, bird किस तरह से एक दूसरे संबन नित हैं ऐसा question था और देखते हैं कुछ question कुछ, series में कुछ इस तरह की question थे दोस्तों देख सकते हैं आप look at the series two, one, half तो कुछ ज़्याद है इतना hard नहीं था reasoning बिल्कुल easy ही थी और paper भी ज़्याद है कुछ hard नहीं था simple ही था ये इस तरह की question भी थे ये और ये तो इससे आप एक idea लगा सकते हैं कि कैसा exam जो है आपका हो सकता है ये वाला question भी था determine the value of a, b, c, and d that make the sum a bar b plus c bar plus d equal to zero तो ये question भी आप देख सकते है ये question भी था which of the following expression is in the sum of product form ये आप अन्नाया लगा सकते है how many gates would be required to implement the following boolean expression before simplification तो ये आप देख सकते हैं ये आपर इस type की question थे ये था use boolean algebra to find most simplified SOP expression of f is equal to a, b, d, plus c, d, plus a, c, d, a, b, c, a, b, c, d इस तरह की question तो इससे आप थोड़ा idea लगा सकते हैं कि कैसा exam आपका आ सकता है तो दोस्तो इस तरह से तो इससे आपको थोड़ा बहुत idea लग गया होगा कि कैसा exam था किस तरह के questions आए थे बाकि आप अपनी तयारी करते रहें बहुत जल्द आपके exam की date भी आ जाएगी आई होप आप लोग अच्छे से तयारी कर रहेंगे आज की वीडियो में इतना ही मैं फिर आज रहूँगा एक और वीडियो के साथ वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे फिर हाज रहूँगा एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद